हेलो एवरीवन, मैं हूं dr Varun Sharma और आप देख रहे हैं askhealthguru. एक महिला में होने वाले पीरियड्स यानी कि उसके मासिक धर्म, उसकी पर्सनल हेल्थ और उसकी रिप्रोडक्टिव हेल्थ दोनों का मिरर होते हैं। और यही पीरियड्स अगर बिल्कुल नॉर्मल हो, स्मूथ हो और विदाउट एनी हेल्थ इश्यूज हो तो जाहिर सी बात है कि महिला हेल्दी है, स्वस्थ है और उसकी फर्टिलिटी भी उतनी ही अच्छी होने के चांसेस होते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आयुर्वेद अनुसार ऐसी पांच बातें, ऐसी पांच हैबिट्स जो भूल कर भी आपको अपने पीरियड्स के टाइम पे नहीं करनी है। अगर आप ये बातें फॉलो करेंगे तो शायद आजकल की होने वाली बीमारियां जैसे PCOD, PCOS, infertility, hormonal imbalance जैसी बीमारियों से आप अपना बचाव कर सकते हैं। तो ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। ये जो मैं पांच बातें आज आपको बताने वाला हूं आयुर्वेद में, ये हजारों सालों पहले से ही आयुर्वेदिक ग्रंथों में वर्णित है, ये मैं अपनी तरफ से नहीं बता रहा हूं। और इनका मैं साइंटिफिक लॉजिक भी आपको बताऊंगा कि किन लॉजिक की वजह से ये आपको हेल्प करेंगी। और आयुर्वेद में जिन महिलाओं को पीरियड्स होते हैं उनको रजस्वला बोलते हैं और इन डेज में जिसमें पीरियड्स होते हैं उनको रजस्वला परिचर्या बोलते हैं। तो आपको सिर्फ 3 दिन तक ये बातें अवॉइड करनी है। तो चलिए फटाफट से पहला पॉइंट, पहली बात जो आपको ध्यान रखनी है उसकी बात कर लेते हैं। तो पहली और इंपॉर्टेंट बात जो आपको बिल्कुल अवॉइड करनी है वो है डे स्लीपिंग, यानी कि दिन में सोना। इसका साइंटिफिक लॉजिक आयुर्वेद के अनुसार है कि अगर आप दिन में सोते हैं पीरियड्स के टाइम में तो आपका कफ दोष जो है बॉडी में वो बढ़ता है। कफ दोष बढ़ेगा तो ये आम दोष की उत्पत्ति करेगा जो बिल्कुल विष के समान है और ये शरीर में बहुत सारी व्याधियां भी उत्पन्न करेगा। ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल नहीं सो सकते, पावर नैप आप ले सकते हैं, 5 से 10 मिनट की नींद आप ले सकते हैं बैठे बैठे, कुर्सी पे बैठे बैठे, या आप सिरहाना टेक लगा के आप एक नैप ले सकते हैं। लेकिन पूरा 1 से 2 घंटे की स्लीप दिन में आपको बिल्कुल अवॉइड करनी है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है आपकी डाइट। आपको डाइट में क्या, अ, जो अवॉइड करना है उसकी बात कर लेते हैं। कटु, उष्ण, तीक्ष्ण, अम्ल, लवण, अति गुरु और अति स्निग्ध, यानी कि जो बहुत ज़्यादा गर्म हो, बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो, ज़्यादा खट्टा ना हो, यानी कि अचार और खट्टी चटनियाँ, ये सारी आपको अवॉइड करनी है। ज़्यादा ऑयली फूड और ज़्यादा भारी फूड ये भी आपको अवॉइड करना है। साथ ही बहुत ज़्यादा ठंडा फूड ये भी बिल्कुल अवॉइड करना है। बासी खाना तो बिल्कुल अवॉइड करना है। क्या आप खा सकते हैं? हल्की डाइट लीजिए, सुपाच्य भोजन जो ईजिली डाइजेस्टेबल हो वो आप लीजिए, ज़्यादा भारी ना हो, और बिल्कुल भी ओवर ईटिंग आपको नहीं करनी है और लिक्विड डाइट भी आप अपनी मेंटेन करके चलिए, यानी कि पानी भी आप खूब पीजिए। तो अगर आप डाइट अच्छे से फॉलो नहीं करेंगे आयुर्वेद अनुसार तो ये वात दोष और कफ दोष को इम्बैलेंस करता है और आपके मेंस्ट्रुअल फ्लो को हैम्पर करता है, जिससे कि आगे चल के बहुत सारी बीमारियाँ होने के चांसेस होते हैं। थर्ड और इंपॉर्टेंट पॉइंट है avoid extreme physical and mental exertion, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा काम नहीं करना है इस दौरान, एक्सट्रीम काम नहीं करना है और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस भी नहीं लेना है, मेंटली रिलैक्स रहना है आपको। जैसे आप बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग ना करें, बहुत ज़्यादा वॉकिंग ना करें, एक्सट्रीम एक्सरसाइजेज ना करें और मेंटली भी आप अपने आप को रिलैक्स रखें। आयुर्वेद अनुसार अगर आप ये सब फॉलो नहीं करते हैं तो वात दोष बढ़ने के चांसेस होते हैं और वात दोष बढ़ेगा तो बहुत गंभीर बीमारियां जैसे हार्मोनल इम्बैलेंस और आपके जो पीरियड्स का फ्लो है वो भी हैम्पर हो सकता है और आगे चल के फर्टिलिटी इश्यूज भी हो सकते हैं। और ये डायरेक्टली फीमेल की हेल्थ और मेंस्ट्रुअल साइकिल पे नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है। और ये भी बहुत अच्छी बात है कि आज की जो फीमेल है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, इंडिपेंडेंट है, इंटेलिजेंट है और अपनी हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा कॉन्शियस है। तो इन बातों का आप ज़रूर ध्यान रखिए और बढ़ते हैं अपनी फोर्थ पॉइंट की तरफ, जो है avoid sexual contact during periods. वैसे तो सभी अवॉइड करते हैं सेक्सुअल कॉन्टैक्ट ड्यूरिंग Period, पर कुछ कारणों की वजह से अगर आप ये फॉलो नहीं कर पा रहे हैं तो फ्यूचर में कुछ गंभीर समस्याएं शायद आपको झेलनी पड़ सकती हैं, जैसे इन्फेक्शन का होना, मेंस्ट्रुअल ब्लड में रुकावट का होना और एक्सट्रीम एक्सर्शन की वजह से, थकान की वजह से वात दोष का शरीर में बढ़ जाना। तो ये सारी समस्याएं आपको झेलनी पड़ सकती हैं। अगर वात दोष शरीर में बहुत ज़्यादा बढ़ेगा तो जॉइंट पेन, बॉडी पेन और वात दोष से होने वाली बहुत सारी गंभीर बीमारियां भी आपको हो सकती हैं और उसमें से एक है इनफर्टिलिटी। तो आप बहुत प्रिकॉशनली इन बातों का ध्यान रखिए। फिफ्थ और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको बिल्कुल अवॉइड करना है वो है कंप्लीट बॉडी बाथ, यानी कि सिर से लेके पांव तक आपको नहीं नहाना है पीरियड्स के इन 3 दिनों में स्पेशली। ये आपको थोड़ी अटपटी लग रही होगी, पर आयुर्वेद के अनुसार इसका बहुत ज़बरदस्त साइंटिफिक जो रीज़न है वो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा कि अगर पीरियड्स के टाइम पे आप कंप्लीट बॉडी बाथ लेते हैं, यानी कि सर पे भी पानी डालते हैं, तो उसका डायरेक्ट असर आपके मूलाधार चक्र पे पड़ता है। हमारे शरीर में 7 चक्र होते हैं, जिसमें से एक होता है मूलाधार चक्र, और मूलाधार चक्र रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के पास ही लोकेटेड होता है। तो सर पे अगर हम पानी डालेंगे तो उसका डायरेक्ट असर मूलाधार चक्र पे पड़ेगा, और मूलाधार चक्र में अगर इरेगुलरिटीज आई, वहां की एनर्जी गड़बड़ हुई, तो उसका डायरेक्ट असर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पे पड़ेगा।
और उसका असर आपको डायरेक्ट ब्लड फ्लो में देखने को मिलेगा। Period इरेगुलर हो सकते हैं, हार्मोनल इम्बैलेंस हो सकते हैं और फीमेल की जो अन्य गंभीर बीमारियां हैं वो भी आपको हो सकती हैं। आयुर्वेद ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहा है कि आपको पीरियड्स के टाइम पे नहाना नहीं है, हाइजीन मेंटेन नहीं करनी है। आपको नहाना है पर सर पे पानी डालना आप अवॉइड करें। तो अगर आप लंबे समय से ये गलती करते चले आ रहे हैं तो आज से ही इनको अवॉइड करना शुरू कीजिए। और अगर आप ऐसे ही ऑथेंटिक आयुर्वेदिक नॉलेज अपने लिए जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो कैसा लगा वो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। कुछ जानना है वो भी आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए and thanks for watching my video.